नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका राजनीतिक गलियारे में। उद्धव ठाकरे की रैली शाम सात बजे है, लेकिन उससे पहले जो लगातार खबरें आ रही है उसको लेकर आज हम अपने राजनीतिक गलियारे में बात करेंगे। खबरें लगातार सामने आ रही है कि यहाँ पर हेकड़ी याद दिलाने की बात की जा रही है, यहाँ पर दहाड़ने की बात की जा रही है कि अब उद्धव ठाकरे जो इतने टाइम से शांत बैठे थे अब वो दहाड़ते हुए नजर आएंगे नवनीत राणा पे और साथ ही साथ राज ठाकरे पे, क्योंकि सभी को मालूम है कि नवनीत राणा महाराष्ट्र की सियासत को अब यहाँ दिल्ली में ले आई है, जिससे कहीं ना कहीं महाराष्ट्र को अब और ज़्यादा फर्क पड़ेगा। और वहीं पर राज ठाकरे अब महाराष्ट्र की सियासत जो गरमाई हुई है उसको अयोध्या लेकर जाने की बात करते नजर आ रहे हैं और अयोध्या में जो लोग हैं, जो सांसद हैं, वो उन पर भड़कते नजर आ रहे हैं। तो आखिरकार महाराष्ट्र में ये माहौल इतना खराब क्यों हो रहा है, इस पर चर्चा करेंगे। जिस तरीके से यहाँ पर गिरफ्तारी की बात उद्धव ठाकरे के लिए की जा रही थी, अब बात यहाँ हो रही है कि नवनीत राणा ने जो शर्तें तोड़ी उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक के बाद एक सवाल नए जा-, लगातार उठते जा रहे हैं। तो उन्हीं सब चीज़ों के लेकर आज इस राजनीतिक गलियारे में मेरे साथ मेरे सहयोगी जुड़ चुके हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात दीपक आपसे कर लेते हैं कि जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में सियासत तो गरमाई हुई है, लेकिन नवनीत राणा का दिल्ली आकर उस मामले को और ज़्यादा बढ़ाना, उसके बाद उद्धव ठाकरे की रैली से पहले उनका ये कह देना कि यहाँ पर हेकड़ी निकाल दी जाएगी, दहाड़ते नजर आए हैं, वो कहते नजर आए हैं कि मुझे मालूम है कि हिंदुत्व का जो मामला है उसको कैसे शांत किया जाएगा। तो क्या लगता है कि अब एक बड़ा फैसला या फिर एक बड़ी चुनौती यहाँ पर उद्धव ठाकरे देते नजर आएंगे?
अ, बिल्कुल, अगर आप देखें नवनीत राणा आज दिल्ली आए, कनॉट प्लेस के प्राचीन हनुमान मंदिर में उन्होंने हनुमान चालीसा का पाठ करा, महाआरती करी। उसके बाद उन्होंने जो बयान दिया, पति रवि राणा और नवनीत राणा ने जो बयान दिया वो बहुत ज़्यादा आज पूरे दिन चला है, चर्चाओं में था। और जिस तरीके से नवनीत राणा ने उसमें खुलकर कहा है कि लंका है, उसमें जो भी होगा महायुद्ध होगा, कोई पीछे नहीं हटेगा। नवनीत राणा की ये सारे बातों पर आखिर उद्धव क्यों चुप बैठेंगे, क्योंकि कल का कोई भी नेता यहाँ पर उठ के अगर उद्धव ठाकरे को ललकारे तो वो भी बड़ी जल्दी शांत नहीं रहने वाले। और राज ठाकरे बाल ठाकरे की बात याद दिला रहे थे। नवनीत राणा से जब ये पूछा गया कि बाल ठाकरे से जोड़ा जा रहा है उद्धव ठाकरे को, तो उन्होंने साफ कहा कि बाल ठाकरे के साथ उनका हिंदुत्ववाद भी चला गया है और राज ठाकरे की जितने भी लंका है उनमें हम सब आग लगाएंगे, जिस तरीके से उन्होंने आज बयानबाजी करी है। तो वो तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कह सकते हैं राजनीति के लिए सवाल उठा रहा था कि उद्धव ठाकरे को कोई भी ललकार रहा है। entertainment industry से उठी थी नवनीत राणा, अब पॉलिटिशियन बन चुकी हैं और सांसद के तौर पर उन्होंने बहुत अच्छा कार्यकाल किया, लेकिन उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी को ललकारा, ये उनके लिए बड़ा चैलेंज है। अब किस तरीके से वो उद्धव ठाकरे का सामना करेंगी, अगर यहाँ पर उन्होंने आग लगाई है तो उस आग में कहीं ना कहीं वो भी झुलसेंगी।
अब यहाँ पर उद्धव ठाकरे की अगर हम बात करें तो उद्धव ठाकरे यहाँ पर पहले शांत थे, अब अचानक से वो बोले हैं और शाम सात बजे जो रैली है उसका इंतजार यहाँ पर सभी लोग कर रहे हैं, क्योंकि नवनीत राणा का जिस तरीके से अस्पताल से निकलकर जो बर्ताव देखा गया कि जब चुनौतियां देती नजर आ रही थी यहाँ पर CM उद्धव ठाकरे को, शिवसेना को यहाँ पर वो चुनौती देती नजर आ रही थी एक सांसद होने के बाद, तो कहीं ना कहीं ये सोचा जा सकता है कि जो बर्ताव में बदला, बदलाव हमने देखा वो बीजेपी की तरफ से कहीं से था, कोई सपोर्ट बीजेपी का?
जी। जी। अगर आप बात करें बीजेपी का सपोर्ट होता तो जेल की सलाखों के पीछे इतने दिन रहती नहीं। ग्यारह दिन बारह दिन बहुत लंबा वक्त होता और ईद के अगले दिन उनको रिहाई मिल गई। कई लोगों का ये मानना था कि अगर ईद के समय पर वो रिहा होती तो बवाल बढ़ सकता था, जो सांप्रदायिक धर्म सांप्रदायिक मामला उसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिल सकता था, इसी वजह से उनको जेल की सलाखों के पीछे रखा। बीजेपी का सपोर्ट होता तो अभी तक कहीं ना कहीं बीजेपी नेता सामने निकल कर आते, कोई बड़े नेता की तरफ से बयान सामने नहीं आया। लेकिन जो नवनीत राणा है उन्होंने चैलेंज किया है CM उद्धव ठाकरे की कुर्सी को कि जिस जगह से आप चुनाव लड़ोगे मुझे सामने पाओगे, मैं आपकी कुर्सी को चैलेंज करती हूँ, मैं आपको चैलेंज करती हूँ।
जी।
तो बीजेपी का सपोर्ट अब यहाँ तक कि देखा जाए नवनीत राणा को नहीं चाहिए, बल्कि बीजेपी चाहती होगी नवनीत राणा उनके खेमे में आ जाए।
दीपक, एक आखिरी सवाल है कि महाराष्ट्र की सियासत को, महाराष्ट्र के मामले को दिल्ली में जिस तरीके से लेकर आई है यहाँ पर, और यहाँ पर ग्यारह मई को उन्होंने कहा था कि मैं हनुमान मंदिर, हनुमान मंदिर पे जाके जो कनॉट प्लेस में स्थित है वहाँ जाके हनुमान चालीसा का पाठ करूंगी, महाआरती करूंगी, तो अगर इसकी थोड़ी सी जानकारी दी जाए दर्शकों को कि महाराष्ट्र का मामला आप दिल्ली में क्यों लेकर आए, दिल्ली में क्या ही आपकी मांग?
जी। जी। दिल्ली अगर आप देखें तो केंद्र है, जिस तरीके से राजनीति की शुरुआत होती है बड़े से बड़े नेता यहाँ पर आते हैं, यहाँ शिरकत करते हैं। अगर बात करें राजस्थान के चुनाव में सचिन पायलट की दिल्ली के लेकर काफ़ी सवाल उठे थे, अब नवनीत राणा को लेकर सवाल उठ रहे हैं।
जी।
तो दिल्ली एक ऐसी जगह है जहां पर आके राजनीति को काफ़ी बढ़ावा मिलता है और सियासी बढ़ावा मिलता है। वही नवनीत राणा चाहती थी आज पूरे दिन मीडिया से घिरी रही, सुर्खियां बटोरती रही। नवनीत राणा अब एक बड़ा चेहरा बन चुकी है, इस बात में कोई दोहराए नहीं। अगर उद्धव ठाकरे भी उनके खिलाफ कुछ बयानबाजी कर रहे हैं तो ये सिलसिला लंबा जाने वाला है, क्योंकि एक तरफ उद्धव बयानबाजी करेंगे, एक तरफ नवनीत राणा बयानबाजी करेंगी। जब बयानबाजी ही बयानबाजी होगी तो राजनीति में बढ़ावा, उतना बढ़ावा अब नवनीत को मिलेगा, इसलिए वो दिल्ली आई और दिल्ली से उन्होंने वो सुर्खियां पाई जो वो चाहती थी।
जी जी, शुक्रिया आपका दीपक, आपने बहुत सारी जानकारी यहाँ पर हमारे दर्शकों को दी।
जी धन्यवाद।
लेकिन अब जिस तरीके से यहाँ पे दीपक ने भी ये बात कही और हमें भी मालूम है कि सिर्फ सुर्खियां बटोरने की वजह से जो नवनीत राणा है वो दिल्ली में आई और हमने देखा कि महाराष्ट्र के जो समर्थक थे वो तो उनके साथ थे ही, और दिल्ली में भी काफ़ी ज़्यादा लोग उनके साथ दिखाई दिए, जो सैकड़ों की तादाद में उनकी भीड़ जो थी वो बदल गई थी। अब यहाँ पर बहुत सारी चर्चा और होती है उद्धव ठाकरे को लेकर, जिस तरीके से हमने अपनी ये राजनीतिक गलियारा आज शुरू किया था कि उद्धव ठाकरे अब यहाँ पर एक नया रूप लेते नजर आएंगे। तो प्रियांशी, सवाल यही रहेगा कि उद्धव ठाकरे से क्या अब घबराना पड़ेगा नवनीत राणा को?
देखिए कशिश, जिस तरीके से महाराष्ट्र में अब माहौल देखने को मिल रहा है कि जहां एक तरफ लाउडस्पीकर विवाद को छेड़ दिया था मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने, लेकिन दूसरी ही तरफ अब नवनीत राणा जिस तरीके से हुंकार भरती हुई नजर आई, लेकिन राजद्रोह के आरोप में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब उद्धव ठाकरे जो मैदान में उतर आए हैं, साल 2019 में उन्होंने ऐसी महारैली की थी और अब वह कोरोना के बाद एक बार फिर से बहुत ही बड़े प्लेटफॉर्म पर रैली करने जा रहे हैं।
जी।
और ऐसे में इस वक्त देखा जाए तो सभी को ये इंतजार है कि आखिरकार उद्धव ठाकरे क्या कुछ बड़ी अनाउंसमेंट कर सकते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ वह चुप्पी साधे हुए नजर आए थे और बात यहां तक पहुंच गई थी कि वह इस्तीफा दे दे अपने पद से, उनकी कुर्सी खतरे में पड़ती हुई नजर आई, क्योंकि राज ठाकरे इस वक्त आलोचनाओं का सामना कर रहे हैं। दूसरी ही तरफ उनकी कांग्रेस के साथ नजदीकियां देखने को मिल रही हैं और नवनीत राणा के बीजेपी के साथ नजदीकी देखने को, लेकिन हाल ही में नवनीत राणा ने जिस तरीके से कह दी कि वह रिमोट कंट्रोल से नहीं चल रही हैं और ना ही बीजेपी के कहने से, तो ऐसे में देखा जाए तो अगर उद्धव ठाकरे हुंकार भरते हैं तो जब वह केंद्र सरकार से भी नहीं डर रही हैं तो वो उद्धव ठाकरे से शायद ही डर सकती हैं, क्योंकि नवनीत राणा ने ये पहले ही कह दिया कि वह जहां से भी चुनाव लड़ेंगे वहां से वह मैदान में उतरेंगी।
जी।
तो जाहिर सी बात है नवनीत राणा अभी तो इस जो आंदोलन उन्होंने छेड़ दिया है ना, वो उसे अभी बिल्कुल भी थमते हुए नहीं देखना चाहती हैं।
और पीछे नहीं हटेगी उस चीज से।
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, ऐसा कहा जा सकता है कि जो आंदोलन उन्होंने छेड़ा है उससे पीछे हटता नजर नहीं आएगी है नवनीत राणा। और साथ ही साथ एक सोचने वाली बात यहाँ पर ये आ जाती है कि जब हमने देखा अस्पताल में थी तो यहाँ पर तीन बीजेपी के नेता उनसे मुलाकात करने पहुंचे, उसके बाद देवेंद्र फडणवीस उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचे और आज उन्हीं सब नेताओं के लिए वो कहती नजर आई कि मैं रिमोट कंट्रोल नहीं हूँ कि किसी के भी कहने पर चलूँ, वो चाहे भाजपा ही क्यों ना हो। तो इससे तो ये मालूम चलता है कि अभी नवनीत राणा ना तो निर्दलीय एक तरीके से रही है, ना ही वो महाराष्ट्र के लिए कुछ रही है और ना ही भाजपा की तरफ अपना समर्थन करते दिखाई दे रही है। तो प्रियांशी, सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जिस तरीके से लोगों में कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं ना कहीं जो नवनीत राणा है वो भाजपा का हिस्सा बन सकती है, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने ये बात कही कि मैं भाजपा को भी ये चीज़ कह रही हूँ कि रिमोट कंट्रोल नहीं है, तो भाजपा से जो समर्थन वाले जो कयास थे क्या वो झूठे साबित हो सकते हैं?
देखिए, जिस तरीके से नवनीत राणा को सपोर्ट मिलते हुए नजर आया पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस से, देवेंद्र फडणवीस जो कि हॉस्पिटल भी पहुंचे उनसे मिलने के लिए, लेकिन जब हॉस्पिटल से वह बाहर निकली तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये सवाल उठ गए कि बीजेपी से उन्हें कड़ा समर्थन मिल रहा है। और दूसरी ही तरफ वह लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से मुलाकात करने दिल्ली पहुंच गई और ऐसे में देखने को मिला कि नवनीत राणा ने यह भी बात कही कि वह गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात करेंगी। तो इसी बीच जो नजदीकियां थी बीजेपी के साथ को लेकर वो कयास लगातार बढ़ते ही चले गए। अटकलें जारी हैं अभी कि बीजेपी में उनका स्वागत किया जा सकता है, लेकिन नवनीत राणा ने जिस तरीके से बीजेपी के लिए बात कही है वो बात कई हद तक लगता है कि वह अपने ही दम पर वह अपनी अलग पहचान बनाना चाहती है। महाराष्ट्र जैसे राज्य में जहां पर उद्धव ठाकरे का राज चल रहा है, वहां पर वह बीजेपी, कांग्रेस और शिवसेना से हटकर अपनी अलग पहचान बनाना चाहती हैं, क्योंकि लोगों के मन में कहीं ना कहीं ये सवाल भी है और ये जवाब भी है कि नवनीत राणा जो हैं कहीं ना कहीं सुर्खियां बटोरने के लिए भी ये तमाम दावे कर रही हैं। लेकिन जिस तरीके से वह चुनौती देती हुई नजर आ रही हैं, उनके पति रवि राणा भी चुनौती देते हुए नजर आ रहे हैं, तो ऐसे में लगता है जाहिर सी बात है कि राणा दंपति के साथ जो अत्याचार हुआ है, सबसे पहले उन अत्याचार का वह बदला लेना चाहती हैं और दूसरी ही तरफ वह हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ रही हैं महाराष्ट्र में शांति बनाए रखने के लिए।
अत्याचारों का बदला ले सकते हैं यहाँ पर नवनीत राणा। दूसरी बात आपको पता है कि जब वो अस्पताल से बाहर आई थी तो उन्होंने ये बात भी कही थी कि अगर भगवान राम के बारे में और हनुमान चालीसा पाठ पढ़ने के लिए मेरे को जेल में चौदह साल भी रहना पड़े तो भी मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ तो यहाँ पर एक जो जज्बा है यहाँ पर वो नवनीत राणा का दिखाई दे रहा है कि वो किसी से डरने वाली नहीं है, रुकने वाली नहीं है। लेकिन अब देखना ये लाजमी होगा कि उद्धव ठाकरे जब अपनी रैली करेंगे आज शाम सात बजे तो आप वो देखना ना भूलें। लेकिन उसके साथ साथ आपको बता दें कि बहुत बड़े बड़े फैसले यहाँ पर लिए जा सकते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र की जो सियासत है वो पूरी तरीके से खराब हो चुकी है। वहाँ पर लोगों का विश्वास अब उद्धव सरकार के ऊपर से उठ चुका है, तो उसको वापस से पाने के लिए यहाँ पर उद्धव सरकार काफ़ी कुछ करने की कोशिश करेगी। तो इन्हीं सब खबरों के लिए बने रहिए और देखते रहिए राजनीतिक गलियारा। मिलते हैं फिर इसी समय पर। नमस्कार।